Bharat Jodo Yatra का आज तीसरा दिन है और तीसरे दिन की शुरुआत ही एक धमाकेदार इंसिडेंट से हुई है, क्योंकि आज पूरे सोशल मीडिया पर भारत जोड़ो यात्रा से जुड़ा हुआ एक वीडियो जमकर वायरल हो रहा है। और इस वीडियो को वायरल कर कौन रहा है? भारतीय जनता पार्टी के कद्दावर नेता। अब आप सोचेंगे कि इस वीडियो में क्या है, तो इस वीडियो में क्या है वो मैं आपको हमारी आज की वीडियो में आगे बताऊंगा। लेकिन उससे पहले एक और बात बता दूं कि भारतीय जनता पार्टी के द्वारा दो दिन पहले भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ट्विटर पर एक वीडियो डाला गया था, जिसमें कांग्रेस के नेताओं के द्वारा एक मंच पर हिंदुत्व को कुरूप और उग्र बताया गया था। वहीं आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि rahul gandhi के इतिहास की जानकारी को लेकर भी भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेता सवाल खड़े कर रहे हैं। साफ तौर पर भारत जोड़ो यात्रा मध्य प्रदेश में जैसे जैसे बढ़ती जा रही है, वैसे वैसे मध्य प्रदेश की राजनीति का तापमान भी लगातार बढ़ रहा है। नमस्कार, मेरा नाम है अंकित और आप देखना शुरू कर चुके हैं AAYUDH। सबसे पहले शुरुआत करेंगे भारत जोड़ो यात्रा के तीसरे दिन से। आज यात्रा का तीसरा दिन है और यात्रा खरगोन के खेजरा गांव में मौजूद है। यहां से rahul gandhi रवाना हो चुके हैं। इस यात्रा का एक वीडियो कथित तौर पर MP कांग्रेस के ट्विटर हैंडल से पोस्ट किया गया। इस वीडियो में आखिरी जो सेकंड है उनमें एक आवाज सुनाई दे रही है, जिसमें भारत जोड़ो यात्रा में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगते हुए नजर आ रहे हैं। इस वीडियो को जब भारतीय जनता पार्टी ने हाथों हाथ लिया, उसके कुछ ही देर बाद कांग्रेस के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से इस वीडियो को डिलीट कर दिया गया। इस वीडियो के सामने आने के बाद भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा, भाजपा के विधायक रामेश्वर शर्मा सहित भाजपा के तमाम सक्रिय कार्यकर्ता सोशल मीडिया पर सक्रिय हुए और अपनी अपनी प्रतिक्रियाएं आना शुरू हो गईं। आप भाजपा के इन नेताओं की ये प्रतिक्रियाएं सुनिए।
पाकिस्तान के समर्थन पर चल रही हो, जिस यात्रा में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लग रहे हों, ऐसे लोगों से आप क्या अपेक्षाएं कर सकते हैं? मैं तो मांग करना चाहता हूं, यात्रा के बारे में गंभीरता के साथ ये देखना चाहिए, क्या पाकिस्तान प्रेरित आतंकवाद का समर्थन करने वाले लोग या जो लोग पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं यात्रा के अंदर, कौन लोग हैं वो? आज जो वीडियो जारी हुआ है कांग्रेस के ऑफिशियल ट्वीट पर, उन्होंने जो वीडियो जारी किया यात्रा का rahul gandhi जी के साथ, उस यात्रा में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लग रहे हैं।
हम इसको आश्चर्य इसलिए नहीं मानते कि जेएनयू के अंदर जब भारत माता को टुकड़े करने की बात जब कही जाती है, तब भी rahul gandhi उन लोगों का समर्थन करने जाते हैं।
आप नारे लगवा रहे हैं पाकिस्तान जिंदाबाद के, धिक्कार है आपको और आपकी यात्रा को और आपकी कांग्रेस को। आपको देश से माफी मांगनी पड़ेगी और जिनने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए उनके खिलाफ देशद्रोह मुकदमा भी दायर कराइए आप स्वयं और हिंदुस्तान से माफी मांगिए, नहीं तो तय हो गया कि सोनिया का बेटा राहुल हिंदुस्तान का वफादार नेता नहीं हो सकता।
तो आपने सुना किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने भारत जोड़ो यात्रा को भारत तोड़ो यात्रा बता दिया है। उन्होंने इससे पहले भी एक ट्वीट किया था। उस ट्वीट में क्या था? उस ट्वीट में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिग्विजय सिंह जी, कांग्रेस के नेता जयराम रमेश और साथ ही मंच संचालन कर रहे एक और कांग्रेसी नेता थे। मंच संचालन कर रहे कांग्रेसी नेता ने चंद सेकंड में हिंदुत्व को उग्र और कुरूप बता दिया। यह वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। सबसे पहले वीडियो देखिए।
उग्र और कुरूप हिंदुत्व के सामने rahul gandhi बंधुत्व की राजनीति खड़ी कर रहे हैं और उस बंधुत्व की राजनीति का फुट सोल्जर बन के मैं भारत यात्रा।
वीडियो में आपने सुना कि कैसे मंच संचालन कर रहा कांग्रेस का नेता हिंदुत्व को उग्र और कुरूप कहते हुए नजर आ रहा है। इस बात को भारतीय जनता पार्टी के द्वारा हाथों हाथ लिया गया और प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने इस वीडियो को ट्विटर हैंडल पर जारी कर दिया, जिसके बाद ये वीडियो लगातार सोशल मीडिया पर वायरल होता रहा। तो एक वीडियो कल का था, एक वीडियो आज का है, लेकिन मध्य प्रदेश की राजनीति में इस वक्त सबसे ज्यादा ये दोनों वीडियो चर्चे में हैं, जिसमें एक तो पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगते हुए नजर आ रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर हिंदुत्व को उग्र और कुरूप बताया जा रहा है। कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के द्वारा साफ तौर पर यह आरोप लगाया जा रहा है कि इस भारत जोड़ो यात्रा का जो वैचारिक ताना बाना है वो धीरे-धीरे सामने आने लगा है, जैसे कि हिंदुत्व को बदनाम करना और इसके अलावा हिंदुत्व के साथ-साथ राष्ट्रीय एकता और अखंडता को भी चोट पहुंचाना। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा के द्वारा तो साफ तौर पर यह कह दिया गया है कि अब जांच में आना चाहिए कि ये लोग थे कौन जिन्होंने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा भारत जोड़ो यात्रा के दौरान लगाया है। इसके साथ-साथ उन्होंने rahul gandhi से भी ये मांग की है कि वे खुद इस विषय पर स्पष्टता रखें। लेकिन rahul gandhi तो नहीं, कांग्रेस के नेता जयराम रमेश के द्वारा एक ट्वीट किया गया है। उन्होंने कहा है कि एक वीडियो जो कि डॉक्टरेट वीडियो है, उन्होंने इस वीडियो को ही फर्जी बता दिया है। कह रहे हैं कि ये वीडियो डॉक्टरेट है और इसको जाल के तहत फैलाया जा रहा है। इसके अंतर्गत इस वीडियो को वायरल करने वालों पर वे कानूनी कार्रवाई करेंगे, ऐसा कहना है कांग्रेस के नेता जयराम रमेश का। इसके साथ-साथ MP कांग्रेस के ऑफिशियल पेज से भी इसको कूट रचित वीडियो बताया गया है।
अब बात करेंगे तीसरी और आखिरी वीडियो की। ये वीडियो कल की है, जहां पर राहुल गांधी टांटिया मामा की जन्मस्थली पर पहुंचकर उनको माल्यार्पण कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने कहा था कि टांटिया मामा को जब अंग्रेज पकड़ रहे थे तो उसमें आरएसएस के नेताओं का षड्यंत्र था। राहुल गांधी का यही बयान उनके गले की फांस बनते नजर आ रहा है,
तांतिया मामा की बात कर रहे हैं। तांतिया मामा को फांसी पे किसने चढ़ाया? अंग्रेजों ने, सही? और आरएसएस ने अंग्रेजों की मदद की, ये पूरा पूरी दुनिया और हिंदुस्तान जानता है। तो याद रखिए, अंग्रेजों ने तांतिया मामा को फांसी पे चढ़ाया।
क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के कद्दावर नेताओं के द्वारा इस वीडियो को सोशल मीडिया पर डालते हुए यह लिखा है कि राहुल गांधी को इतिहास की समझ नहीं है। शायद इसीलिए लोग इन्हें पप्पू कहते हैं, क्योंकि ये इतिहास पढ़ते नहीं, केवल सुनी सुनाई बातों पर बात करने लगते हैं। ऐसा क्यों कह रहे हैं, उसके पीछे का भी इतिहास मैं आपको बता देता हूं। भाजपा नेताओं ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि संघ की स्थापना, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना 1925 में हुई थी। इस दौरान बिरसा मुंडा जी का बलिदान सन 1900 में हुआ था। वहीं टांटिया मामा जी का बलिदान अठारह सौ नवासी में और शंकर शाह रघुनाथ शाह का बलिदान अठारह सौ सत्तावन में हुआ था। ऐसे में कई जनजातीय नेता जिनका बलिदान संघ की स्थापना के पूर्व हो गया था, तो संघ के द्वारा इनके बलिदान को कैसे अंग्रेजों के साथ मिलकर बलिदान को मजाक उड़ाने की बात कैसे सामने आ सकती है। राहुल गांधी के द्वारा कल ये बात अपने मंच से कही गई थी, जिसके बाद से लगातार अब भाजपा के नेता राहुल गांधी पर हमलावर होते नजर आ रहे हैं। आज के वीडियो में हमने आपको बताया कि क्या वास्तव में हिंदुत्व का दुष्प्रचार इस भारत जोड़ो यात्रा से किया जा रहा है, क्या वास्तव में भारत तेरे टुकड़े होंगे गैंग वाले कन्हैया कुमार इस भारत या, जोड़ो यात्रा में जब शामिल हुए तो पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे हैं, और क्या वास्तव में राहुल गांधी को इतिहास पढ़ने की अभी और जरूरत है। भले ही वे भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं, लेकिन उनका सामान्य ज्ञान और इतिहास कहीं ना कहीं मजाक का पात्र बनते हुए नजर आ रहा है। आज के वीडियो में हमने आपको एक एक करके भारत जोड़ो यात्रा के इन तीन वायरल वीडियोस के बारे में बताया है, जो कि भारतीय जनता पार्टी के द्वारा लगातार अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से डाली जा रही हैं। भारतीय जनता पार्टी के द्वारा जब भारत जोड़ो यात्रा को कहीं ना कहीं निशाना बनाया जा रहा है, तो ऐसे में कांग्रेस के नेता और पूरी कांग्रेस डिफेंडिंग मोड में आ गई है और लगातार भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के द्वारा किए जा रहे ट्वीट का जवाब दे रहे हैं। आपको यदि आज का हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ जरूर साझा कीजिए। आप AAYUDH को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप हमें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।